मोधी जी रिपप्लिक बंगला में पहली बार बहुत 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 शुक्रिया आपको मोधी जी ये जो पूरा पूरा जो माहौल है हजारों में लोग यहां पे आये हैं क्या कुछ नहीं हुआ ये प्रोग्राम को बंद करने के लिए लोगों को रोका गया 144 इशु के किया गया बहुत सारे जगाओ पे रोक नहीं पाए ममता बैरेट जी को मोधी से इतना डर क्यूं है उनको मुच्छे डर नहीं है वो स्वयम से डरती है उनको लगता है कि उन्होंने जो जूठी मायजाव हड़ी की हुई है और गुबरा फुट चुका है बंगाल की जन्ता उनके कुट करमों को भली बाती समझ गई है और बंगाल के नागरिकों का बंगाल की भावी पीडी का और बंगाल का वो भारी मुक्षान कर रही है ये अब बंगाल के लोगों के मन में कन्विन्स हो चुका है और इसलिए वो बच्चने के लिए रास्ते खोज रही है। ये चुनाव उससे बहुत अलग है। ये चुनाव अपा और विस्वास का चुनाव है। ये चैंपेंट की बहुत बड़ी अचुमेंट है। मौधी जी 21 दिन हो गए, टीन हफ़ते। हुमाएन कभीर त्रिनमूल के जो MLA है उसने बोला था हिंदियों को काट के भागी रतिमें बहा देंगे। उसके बाद ममता बैनल जी ने तो ना नहीं बोला, उसके ऊपर राम कृष्टन मिशन भारत सबस्वास को इंसर्ट किया। और इसके बाद बोला, रामाएन महावारत सब कुछ खतम हो जाएंगे, कुरान, कुरान, लेकिन मेरा विकास का जो कहानी है वो खतम नहीं होगा। ऐसा क्यों कर रहें ममता जी। देखिए ममता जी की राजनीती इस्टिपन निर्भर है। वोट बैंक की राजनीती के लिए, वोट जिहाद के लिए, वो लगातार राम नौमी पर प्रतिमन लगाना, दुर्गा विसरदन पर प्रतिमन लगाना, कोई जैज राम बोले तो लड़ाई लेड लेना। और वो परमपरा उनकी अपनी पार्टी के हर जत्री में आई है और इसलिए वो सभी इंदों को दुबो देने की बहा देने की बोलने की हिम्मत कर रहे हैं इससे बड़ा देश का कोई दुर्भागे नहीं हो सकता है और नेशनल मेडिया जो आए दिन जो खानमार के गैंग है वो ऐसे ऐसे विशों को उचालती है उनके ध्यान में यह नहीं आता है कि इतना गंबीर मुद्दा है कि देश वाजियों को गंगा में बहा देने की बाते हो रही है ममता जी तो चूब है उनके पूरी गैंग चूब है मोती जी बंगाल जहां पे हम कड़े एक टाइम पे इंडिया का कैपिटल हुआ करता था है हम लोगों का क्या कुछ नहीं था इंडस्ट्री लेके ट्रेड कल्चर सब कुछ था अभी हम लोगों का जो ग्लोडी है वो है नहीं सउगूर हो तो पूर नन्दिक ओ इंडिया में फैक्टरी होगा भावोड में सब जगा फैक्टरी होगा और हम मुंबाइ दिछली के साथ चक्कर देंगे विकास की मेरा गुजरात का अनुभव है कि गुजरात एक ऐसा राज्य है कि यहां 10 साल में 7 साल अकाल होता है गुजरात के पास कोई मिनरल्स नहीं है जो बंगाल के पास है ज्यादा ज्यादा हमारे पास नमक है और कुछ नहीं है उसके बावजुद भी हमने दीरे दीरे महनत करके उसको एक इंडुस्ट्रियल स्टेट बना दिया बंगाल का तो पुरा हिस्ट्री इंडुस्ट्री का है बंगाल के पास बहुत बड़े प्राकृतिक संसादन है लेकिन यहां पहले वाम वालों ने लाल जंडे के जुलुद निकाल करके सारी इंडुस्ट्री को ताला लगा दिया लोग भाग भाग करके कहीं और चले गए इंवेक्टर को जो सुरक्षा चाहिए जो विश्वास चाहिए कि पॉलिसी में स्टैबिलिटी रहेगी वो जब तक नहीं आता है कोन इंडुस्ट्रेलिस आएगा और इसलिए बंगाल के विकास के लिए बंगाल के नवजवानों के भविश के लिए इस सरकार को हटाना सब सब्सक्राइब होने चाहिए मोधी जी अगर आप खुद अगर डबल इंजन सरकार हो यू आफ बीन ऑन ऑफ एक्सपर्ट इंगिंग बिजनेस इं गुजडार बंगाल के लिए वो क्या करेंगे आप डबल इंगाल के लिए उनको पहले भी अड़वाई दिये कि आपको ये करना चाहिए और मैं हिंदुस्तान के हर राज्य को जो कि अबने जी ट्वेंटी अलग अलग राज्यों में क्यों किया इसलिए कि उन राज्यों का प्रोजेक्शन हो वे अपने राज्यों को फोकस करें ताकि दुनिया का ध्यान जाए तो मेरी तरफ के जो भी मदद इस बार इस बार क्या यहां पर भी मूदी सर्कारा मानता हूँ पूरे देश में हमारा बेस्ट परफॉर्मंस बंगाल के लोगसभा के चुनाओं में रहने वाला है बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद सर् धन्यवाद सर्कारा